नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GARDEN GUPSHUP में। आज हम बात करेंगे उन खास पांच पौधों के बारे में जो न सिर्फ आपके घर को हरियाली से भर देंगे बल्कि धन और समृद्धि भी लाएंगे। जी हाँ, यह पौधे वास्तु और फेंगशुई के अनुसार घर में धन और खुशहाली लाने के लिए माने जाते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन से हैं ये पौधे और कैसे इन्हें अपने घर में लगाकर आप पा सकते हैं आर्थिक सफलता। एक money plant. Money plant money plant का नाम ही इसका महत्व बताता है। यह पौधा धन को आकर्षित करने और घर की नेगेटिव एनर्जी को दूर करने के लिए जाना जाता है। इसे घर के उत्तर पूर्व दिशा में लगाना शुभ माना जाता है। आप इसे पानी में भी उगा सकते हैं, जिससे घर का वातावरण भी शुद्ध रहता है। दो तुलसी। तुलसी तुलसी को हिंदू धर्म में देवी का रूप माना जाता है। यह न केवल धार्मिक महत्व रखती है बल्कि धन की देवी लक्ष्मी की कृपा पाने में भी सहायक होती है। घर में तुलसी का पौधा लगाने से आर्थिक समृद्धि और शांति बनी रहती है। इसे रोज सुबह जल अर्पित करना बहुत ही शुभ होता है। तीन bamboo plant. Bamboo plant bamboo plant को फेंगशुई में धन और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। इसे घर में रखने से जीवन में खुशहाली और तरक्की आती है। इस पौधे को पूर्व दिशा में रखना अच्छा माना जाता है ताकि आपके घर में सुख समृद्धि का वास हो। चार peace lily. Peace lily peace lily को सुख शांति और धन वैभव का प्रतीक माना जाता है। यह पौधा घर के वातावरण को शुद्ध करता है और साथ ही धन की वृद्धि भी करता है। इसे घर के उत्तर दिशा में रखें, जिससे आपके जीवन में शांति और समृद्धि बनी रहे। पांच क्रासुला। क्रासुला क्रासुला को money ट्री भी कहा जाता है। इसे घर के मुख्य द्वार के पास लगाने से धन की वृद्धि होती है। फेंगशुई के अनुसार यह पौधा आपके जीवन में स्थिरता और आर्थिक समृद्धि लाने में सहायक होता है। इसकी पत्तियां गोल और सिक्कों के समान होती हैं, जो इसे धन आकर्षित करने वाला पौधा बनाती है। तो दोस्तों, ये थे वो पांच पौधे जो आपके घर में धन और समृद्धि लाने में मदद कर सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। हमारे चैनल GARDEN GUPSHUP को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे नए वीडियोज की नोटिफिकेशन पा सकें। और हाँ, कमेंट करके बताएं कि इनमें से कौन सा पौधा आप पहले से अपने घर में रखते हैं। धन्यवाद।